तो क्या हो गया है, कैसे आपके पति दूसरी महिला के साथ चक्कर चल रहा है उनका, रह रहे हैं दूसरी लड़की के साथ?
हमेशा धमकी देता हूँ कि लड़की के और तुम लड़की के तुम्हारे के मतलब कोठा पे चढ़वा देंगे, इसी तरह से बोल रहा था।
कोठा कैसा?
मतलब गंदी लाइन पे कि हम चढ़वा देंगे तीनों को।
आपने अर्चना से नहीं कहा कि मेरी 3 बच्चियां हैं, तुम्हें जरा भी शर्म नहीं आई, तुम इस तरह का काम, घटिया काम की हो?
तो हम साथ मैडम वो ऊपर धमकी देता हूँ कि हम गोली चलवा देंगे।
कौन धमकी दे रहा है? आपके पति दे रहे हैं?
हमारा पति दे रहे हैं और पति दे रहे हैं और अर्चना धमकी दे रही हैं कि मतलब हम तुमको गोली चलवा दे, क्या करोगे।
2007 में आपकी शादी हुई, ठीक है, 3 बच्चे हुए, अलग अलग समय में 3 बच्चे हुए। पहले कैसे था पति का व्यवहार, कैसा था?
तो कहीं से हम पी के हम मारे बहुत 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 एकदम बहुत मार मारे। तो साहब हम अपने सास के भाग के जाएँ, अपने सबके यहाँ भाग के जाएँ, तो क्यों बचाव वाला हमरे ना रहा। जब वहाँ दावा गई ना तो वही से लॉकडाउन में चक्कर चला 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 चलत मतलब जैसे दावा गई ना, बस वही लड़की से फंस गई ना। अर्चना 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 के पिता, अर्चना के मतलब महतारी, मतलब हम लोग लड़की लपट के मारे सब लोग। हम काली हमरे हम तीन ठे हमरे लड़की हम कहाँ लेके जाब।
साथियों नमस्कार, इस वक्त मेरी मौजूदगी आजमगढ़ ज़िले में है और यहाँ पर मेरी मुलाकात एक ऐसी महिला से हुई है जिसके 3 छोटे छोटे बच्चे हैं। अब आप सोचेंगे कि आखिर इसमें क्या ख़ास बात है। आगे की कहानी ये है कि जब मैं पूरी बात उस महिला की ज़िंदगी से जुड़ी हुई आपको बताऊंगा तो आप भी हैरान हो जाएंगे कि हमारा सामाजिक ताना बाना किस तरह से प्रभावित हो रहा है, इंसानी रिश्ते किस तरह से टूट रहे हैं, बिखर रहे हैं, उसकी जीती जागती मिसाल ये महिला है। यहाँ पे देखिए कुछ बच्चे खेल भी रहे हैं, इनकी 3 संतान हैं, तीनों ही बच्चियाँ हैं और इनके पति ने इन सबको छोड़ करके, मतलब अपने बच्चों को छोड़ करके, अपनी पत्नी को छोड़ करके एक दूसरी लड़की के साथ वो आजमगढ़ के ज़िले में कहीं पे कमरा लेकर के रह रहा है और ये महिला 3 छोटे छोटे बच्चों को लेकर के किसी तरह से अपनी ज़िंदगी गुजर बसर कर रही है, परेशानियों को झेल रही है और अधिकारियों के दरवाजे के चक्कर लगा रही है कि साहब हमको न्याय दिलवा दीजिए, लेकिन न्याय मिलेगा कैसे, यही हम सब जानने के लिए यहाँ पे आए हैं। इस महिला से बातचीत करेंगे और समझने का प्रयास करेंगे कि जब ये अधिकारियों के दरवाजे उनकी चौखट पे जाती हैं तो किस तरह से फरियाद लगाती हैं, वो क्या कहते हैं, अब तक इनके मामले में उनकी तरफ से कितनी मदद हो पाई है और पूरी कहानी जानेंगे महिला से कि क्या हुआ था, कैसे इनके पति इनको धोखा दे करके दूसरी लड़की के साथ अय्याशी कर रहे हैं। मैं तो अय्याशी इसलिए बोलूँगा क्योंकि इन मासूम बच्चों को ज़रा एक बार देख लीजिए और फिर अंदाज़ा लगाइए कि अपनी पत्नी और अपने इस घर बार को छोड़ करके, देखिए ट्रैक्टर वगैरह है, थ्रेसर वगैरह है, और वो व्यक्ति ओमान में, विदेश के ओमान में कमाई भी करता था अच्छी खासी, पता नहीं उसको क्या धुन लग गई, क्या सवार हो गया सर पे, अपने बीवी बच्चों को छोड़ करके एक पराई स्त्री के साथ रह रहा है। क्या नाम है आपका?
सुनीता।
सुनीता, आपकी शादी कब हुई थी?
2007 में।
क्या नाम है आपके पति का?
श्यामदेव।
श्यामदेव नाम है।
हाँ, श्यामदेव।
अच्छा, तो जब शादी हुआ था तो पति का व्यवहार कैसा था आपके प्रति?
तब सही रहना है।
शुरू शुरू में सही थे?
हाँ, शुरू शुरू में सही रहना है।
पहला बच्चा कब हुआ आपको?
इसमें 13 साल की है पूजा।
अच्छा, 13 साल की हो गई है।
13 साल।
अच्छा
13 साल की। ज्योति 12 साल की है।
अच्छा।
आंसू 8 साल की है।
तो क्या हो गया है, कैसे आपके पति दूसरी महिला के साथ चक्कर चल रहा है उनका, रह रहे हैं दूसरी लड़की के साथ?
जैसे हमरे सास का ननियाउर रहल है वहाँ सिकंदरपुर।
कहाँ पे? अच्छा
हमरे सास का ननियाउर रहा तो वहाँ मतलब पहले वहाँ मतलब जात उत रहने।
अच्छा
तो हमरे सास का मतलब वो भतीजी लगे, भतीजी की लड़की रहनी, यहाँ से दावा गई ने।
अच्छा।
जब वहाँ दावा गई ने तो वही से लॉकडाउन में चक्कर चलत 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 मतलब जैसे दावा गई ना, बस वही लड़की से फंस गई ने। फंसले के बाद
लॉकडाउन में इसी ट्रैक्टर को लेके वो थ्रेशर लेकर के गए थे दवाई करने गेहूं की।
हाँ हाँ हाँ, दावा, हाँ, दवाई करने, हाँ, गेहूं की दवाई करे गए ना।
हम्म हम्म
तो वहाँ से दवाई जब करे गए ना तो बस एकरे बाद हम पूछनी कहाँ जात हुआ कहाँ तो करत कहत हमें जौन मन करे तौन हम करी, तोहसे कौनो मतलब। तब एकरे बाद हम लगनी डांटे उटे। तो जब एकरे बाद ना उठा कहीं, फिर एकरे बाद जब बाहर गई ने, ओमान वो लड़की खाना लेके एयरपोर्ट तक चौपल खाना बनाए के लेके।
हम्म। अच्छा, वो लड़की जब जब आपके पति वापस जा रहे थे विदेश कमाई करने, तो लड़की खाना बना के ले गई थी।
हाँ। हाँ हाँ, आसानी से खाना बनाए के लेके एयरपोर्ट तक चौपनी।
अच्छा।
फिर एकरे बाद हम पता पौली।
हम्म
फिर हम यहाँ से मतलब हम यहाँ से जब वासनी गईली तो मतलब उनकर अर्चना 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 के पिता, अर्चना के मतलब महतारी, मतलब हमें लोग लगनी लपट के मारे सब लोग। हम कहली हमरे हम तीन ठे हमरे लड़की, हम कहाँ लेके जाब?
हम्म
तो कहनी कि जहाँ मन करे तहाँ लेके जा, हमसे मतलब ना हो। तो हम कहली हमरे काहे आदमी के लोगन बजौले हो? तो कहनी तब हमें लोग लगनी झोटा उखाड़ के मारे माई दिया एकदम से लोग लगनी मारे।
हम्म हम्म
तब एकरे बाद हम ना बोलनी।
हम्म हम्म हम्म
फिर एकरे बाद हम वापिस अइनी। जब अब की चक्कर अइने हैं तो का बोलेला 24 अक्टूबर में अइने अगली चक्कर तो अइने।
हम्म
तब एकरे बाद का भइल कि तब हमसे मतलब एक महीना 10-15 दिन सही रहने।
हम्म।
तो 10-15 दिन सही रहना तो एकरे बाद का कहने कि फिर अपन लगना अलगे बनावा अलगे खाए।
इसी घर में अलग रहने लगे।
हाँ, इसी घर में अलगे लगना बनावा अलगे लगना खाए।
अच्छा। हम्म
तब एकरे बाद हम का कैली कि हम कुछ ना बोली।
हम्म
तब कहीं से हम पी के हम मारे बहुत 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 एकदम बहुत मार मारे। तो साहब हम अपने सास के भाग के जाई, अपने सबके यहाँ भाग के जाई तो केहू बचावे वाला हमरे ना रहे।
हम्म
और कहीं से हमें बस लगे हमके मारे, हमके लगे भगावें। तो हम चार चार पाँच पाँच दाई थाने पे गईली।
हम्म
तो वहाँ से मतलब थाने पे गईली, फिर वहीं थाने पर से हम चल जाई नैहरे। नैहरे से जब जाई फिर एक बाद मतलब दू दाई तीन दाई हमरे गाँव के प्रधान अइने सुल्ला सपाटी भइल।
हम्म
एक बाद तभी न मने तो कहना चल के उठुआ करवाला सुल्ला करवाला।
हम्म
तो हम सुल्ला करवली। तब एक बाद हम ना जानी। फिर एक बाद जब जाए लगने तो का बोलेला वहाँ से असनी की लड़की फिर गई एयरपोर्टे तक खाना बनाए के छोड़े गई।
हम्म क्या जिसको वो चाहने लगे थे, जिसके साथ रहने लगे थे, वो लड़की खाना बना के ले गई।
हाँ हाँ वही। हाँ, वो लड़की खाना बनाए के लेके गनी एयरपोर्ट तक छोड़े।
हम्म।
फिर एकरे बाद हम पता पौनी, तब हम ना कुछ बोलनी, तब का कि मतलब कोर्ट मैरिज हो गया। फिर हम तब वो हम लगनी दौड़े धूपे। तब
कोर्ट मैरिज कैसे हो जाएगा? हिंदू मैरिज एक्ट में तो दूसरी शादी नहीं कर सकते जब तक पहली पत्नी से तलाक ना हो जाए।
तो हमसे चोरी साहब कईने ने, हमसे चोरी कह के जाए के अपन वहाँ तहसीली में मतलब अपन कागज़ पत्तर लगने बनवाओ। जब हम बाद में जाने लगनी तो हम दौड़े धूपे लगनी।
हम्म।
तब आजमगढ़ गईली, आपत्ति डलनी। तो आपत्ति डलने के बाद तब रुकल।
हम्म।
फिर एक बाद जब 6 महीना के बाद तब पुलिस आयल, तो का तो पुलिस लोग आई ना, तो कहना कि सुनीता शादी हो गई। हम कही हमको नहीं पता, मतलब शादी अब चोरी से गई। तो कई जगह देखौनी, लोग कहला शादी ना भइले।
हम्म।
तब वही पे साहब हम दौड़े लगली।
हम्म।
तब दौड़े धूपे लगनी, तब एक बाद ना उठा कहीं। फिर 4-5 महीना के बाद फिर एकरे बाद तब मतलब जब से गई न 28 फरवरी के गए हैं, न पैसा न फोन न कुछ न कुछ, कौनो चीज़ से मतलब ना है घर से।
हम्म। बच्चों को भी एक बार नहीं उनको याद आती, बच्चों के भी?
नहीं। हाँ, और एक बार न लड़कन के खोजत हो, न हमें खोजत हो, न कुछ खोजत हुए। तब एकरे बाद का भइल साहब, ये कुल कईने धइने अपन। तब एकरे बाद हमें जब जानकारी भइल, हमें गाँव वाले कहना कि तहार आदमी आजमगढ़ में जाफरपुर में आयल हमें।
हम्म। अच्छा।
तो हम कहली कि तब हम साहब हम केहू के बात ना पतियात रहनी। तो हमरे घर वाले मतलब केहू देखले तो कहना कि तोहार आदमी वहाँ आयल हमें, तब भी हम ना पतियाए।
हम्म। तब मतलब विदेश से सीधे आपके यहाँ नहीं आए?
हाँ, नहीं, विदेश से हमरे यहाँ ना अइने, विदेश से अइने।
हाँ, वो लड़की के यहाँ चल गए।
हाँ, वो लड़की के घर गईने, वो लड़की के घरे गईने तो वो लड़की के माई बाप नगेश्वर और वीरेंद्र सुनीता सब मिल के वो लड़की के मतलब घर से निकाल दहने।
हम्म। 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 हम्म।
कहने तू हमरे लड़की के लेके जा, नहीं तो हमन उनसे मतलब ना है। तब वो चोरी से लड़की के निकाल दहने, लड़की के लेके अपन चल गईने।
हम्म।
तब एकरे बाद हम तब भी ना पतियात रहनी। तो हम अपने चाचा का लड़की का आदमी मरल रहना, तो हम वही तेरही में गए रहली।
हम्म।
तो तेरही में गईनी तो मतलब 27 तारीख के गईनी, तो 27 तारीख के हम वहीं मतलब तेरही रहा। 27 तारीख के तेरही के बाद फिर हम आजमगढ़ कौनो काम रहे, हम आजमगढ़ चल गई।
हम्म।
तो फिर साहब जब हमरे काले के मतलब ये जब केहू हमरे आदमी से केहू बतियावत ना, तू कैसे जानत हो कि घर ना हो? तो कैसे ताला तोड़ के गाड़ी और जवन है कि बैग और सिलेंडर और 10,000 रुपया, गहना, बर्तन, कमरा सब एकदम उठा के ले जाके चोरी से उठा के वो ऊपर धमकी देते हो कि हम गोली चलवा देवें।
कौन धमकी दे रहा है? आपके पति दे रहे हैं?
हमारा पति दे रहे हैं और पति दे रहे हैं और अर्चना धमकी दे रही हैं कि मतलब हम तुमको गोली चलवा दे, क्या करोगी? बताओ सर, हम कहाँ जाएं 3 ठे बच्चे ले।
तो आपने इसकी शिकायत किया? आपने अर्चना से नहीं कहा कि मेरी 3 बच्चियां हैं, तुम्हें जरा भी शर्म नहीं आई, तुम इस तरह का काम, घटिया काम की हो?
तो हम साहब मैडम हमके मने के लिए रानी कहना क्यों कुछ कहा तू बोला मत। हम वही माले रीना मैडम वहाँ कोर्ट के हैं।
कौन मैडम मना की थी? ये कौन है? अच्छा।
तो मैडम हमके मना कहने कहानी तू बोले मत, वही साहब हम ना कहने। हम जवन आयल साहब तवन हम कुल कहानी हम तोके फांसी चढ़ा देब। ये कुल हमारे पति गरियौने, अर्चनो गरियौनी, कहानी हमरे बाप महतारी के कुछ भइल तब हम बताए। हम का तब एकरे बाद हम ना बोली तब।
भैया देखिए, इसी को कहते हैं पहले चोरी और फिर उसके बाद सीना चोरी। जो लड़की इनके पति को हड़प करके बैठी है, और सीधे तौर पे ये नहीं कहा जा सकता बिना गए तो इनके पति के गए ये परिस्थितियां नहीं बनी हैं, लेकिन अब वही लोग इनकी जान के दुश्मन बने हैं और धमका रहे हैं।
का?
अच्छा, आपके पति बता रही हैं कि आप घर का ताला वाला तोड़ के आप नहीं थी तो सामान वामान सब उठा ले गए, खाना वाना बनाने वाला सिलेंडर वगैरह सब लेके चले, बर्तन वगैरह सब।
हाँ हाँ, सब उठा ले। हाँ, सिलेंडर मतलब सिलेंडर उठा ले बर्तन और जौन है कि जौन हम हीटर लाए लानी वो सब तार तोड़ तोड़ ओड़ के पूरा सब उठा ले। हमार भाई पैसा दा, अपने भाई से पैसा मांगनी, तब एक बाद हीटर लानी, तब से एक बाद हमार लड़का खात गेहूँ चाउर सब उठा ले गए। हम इतना परेशान हैं कि हम कैसे कैसे मजदूरी धतूरी करके अपने लड़कन के पढ़ावत ला लिखावत ला, ऐसे ऐसे हम कह के अपने तहाँ ले लड़कन के हम कपड़ा मांग के पहिरावत ला। कहा ना दिन दहाड़े गोली चला दे, तू करबू का हमार।
तो आप ये बात पुलिस को नहीं बताती हैं कि इस तरह से धमकी दे रहे हैं?
तो हम मतलब थाने पर कौनो हमार सुनवैया ना, तो हम ना गईली, तो वही को वजह से तब जौन है कि साहब
तो जो बड़े अधिकारी हैं वहाँ पे गई कभी?
ना, हम तब जब यहाँ से ना सुनवाई भइल निजामाबाद थाने से, तब हम आजमगढ़ एसपी साहब के गए, तो एसपी साहब कहना कि मतलब वही सुनवाई।
उन्होंने भरोसा दिलाया है कि न्याय होगा,
हाँ, भरोसा दिलाए हैं कि मतलब हम लोग करेंगे।
न्याय होगा।
तो हम 6 भाई हैं।
अच्छा, आपके पति कितने भाई हैं? तो कभी खानदान के लोग नहीं इस मामले पे आपका साथ दिया उन्होंने कि अपने भाई को समझाएं आप?
नहीं नहीं नहीं, हमारा कोई नहीं साथ दिए, बस हम खाली मतलब अपने मतलब हमारे पिताजी जोड़ दिए, हमारे भाई और हमारे पिताजी मतलब साथ दिए, कोई हमारा साथ नहीं दिया, हम अकेले पर हैं।
तो आपका क्या कहना है पुलिस प्रशासन से, सरकार से क्या गुहार लगाना
हम यह कहल चाहती कि मतलब अपन परिवार देखा, वो लड़की के छोड़ के मतलब अपन परिवार देखें, बस हम ये कहल चाहती ला कि वो लड़की के छोड़ दें।
कि आपके पास लौट आए?
हमारे पास लौट आए, हमारे हमारे बच्चियाँ देखा, हमारे बच्चियाँ कहाँ पर जाएगी, हम नहीं कुछ करेंगे। तो
तो आपके गांव के जो जिम्मेदार हैं जैसे प्रधान जी, कभी उन्होंने नहीं, आपने उनसे नहीं कहा कि प्रधान जी चलिए जहां की लड़की है उसके घर वालों को समझाइए कि वो अपनी लड़की को इस तरह से रोक लें और फालतू में हमारी ज़िंदगी ना बर्बाद करें, आपने नहीं कहा उनसे?
प्रधान के गए रहली तो एक दिन दिवाली के यहाँ मतलब दिवाली के दिन वहाँ से दरोगा आए थाने पर से, तो दरोगा जी बोले कि मतलब दरोगा जी बोले कि उसी के घर में रह रही, उसी घर में मुकदमा करबू, तो हम ना कुछ बोलनी, तो कहत हूँ कि कोर्ट का कागज़ दिखाई। जब कोर्ट चोरी से कहला ना, तो हम कागज़ कहाँ से दिखाई, पहला कागज़ हम धइले ला हुआ कागज़ हम दिखाए, तो मतलब फिर प्रधान अइने, तो प्रधान के अइले के बाद प्रधान हम मतलब दरोगा जी कहना कहना जाओ बाहर, फिर इसके बाद प्रधान जी अइने, प्रधान जी के वहाँ ले गए बनौआ में पता का कहना, फिर एक बाद तब प्रधान ना बोलना।
अच्छा, ये घर वगैरह जो ज़मीन वगैरह है, खेत वेत सब किसके नाम पे?
मेरे आदमी के।
आपके आदमी के नाम पे है ना?
मेरे आदमी के ऊपर।
तो जब इस तरह से आपके साथ धोखाधड़ी कर सकते हैं तो कल को आप लोगों को घर से भी मार के बाहर निकाल सकते हैं।
वह तो साहब, वह तो हमारे साथ बहुत धोखाधड़ी करत हूँ। अब मतलब उन्हों के ना है, उनके मातो जी के नाम है। तो हम तो इसलिए मतलब हम तो सोचते थे मतलब सुलह सपाटी के लिए, सुलह करही के ना कहत हूँ, हमेशा धमकी देते हैं कि लड़की के और तुम लड़की के तुम्हारे के मतलब कोठा पे चढ़वा देंगे, इसी तरह से बोल रहा था।
कोठा कैसा?
मतलब गंदी लाइन पे कि हम चढ़वा देंगे तीनों को, चारों को।
अच्छा, कोठा वो बाजार में औरतों को, जो बाजारू औरतें काम करती हैं, गलत काम करती हैं, वो सब काम धंधा कराने की बात बोला।
हाँ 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 वो हाँ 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 वो सब काम धंधा उठवा करे का हम गाड़ी भी देते हैं साहब, फिर गाड़ी दे के फिर नंबर भी ब्लॉक कर देते हैं।
नंबर ब्लॉक कर दे रहे हैं।
हाँ, नंबर ब्लॉक कर दी। और फिर इसके बाद 5 तारीख के हम वहाँ
अच्छा, जब दूसरी बार आए, फरवरी में आए, जब आपको पता चला कि कहीं दूसरी जगह पे आए, तो आपने कोशिश नहीं किया कि अपने पति को खोज के उनसे मुलाकात करके इन बच्चों को साथ जाएं और पूछें?
जैसे साहब कहत रहली ने तो मारत रहने, जब केहू कुछ कौनो बतिया सुन ले तो लातन मुक्कन मारे।
हाँ।
हम बहुत ज़बरदस्ती कैली तो, लेकिन हमरे माई बाप कहना कहना मतलब समझौता हो जाई, समझौता हो जाई तो सही होई। तो सब मतलब हम लोगन तनी थोड़ा हमार माई बाप गरीब हवें, तो वही वजह से हमार कौनो सुनवाई ना रहा। तो आजमगढ़ गई नहीं तो आजमगढ़ से मतलब सुलह सपाटी हमरे खरकौली के प्रधान भी आयल रहने, तब वो सुलह भइल, लेकिन सब मनबे ना कईने अपने आगे। तो मतलब उनका लाइन लॉकडाउन से मतलब खराब रहा, जब वहाँ से नहीं दावा गई ना तब ऐसे। अरे
अच्छा, कहीं दूसरी लड़की के चक्कर में कहीं इसलिए तो नहीं पड़ गए कि 3 बच्चियां हो गई, अब उनको ये लगने लगा कि अब बच्चा नहीं होगा कोई जो हमारे वंश को आगे बढ़ा सके, कहीं ये सब फितूर तो मन में नहीं था?
हाँ, तो वही मतलब तब हम बिल्कुल काली हम काली दूसरा शादी ना करके का हमरे पास लड़का ना हुई है, तो वही से साहब अपन उठा उठा कह के और फिर साहब उनके वो लड़की के बाप के पूरा पैसों 19 लाख रुपये वो डाले हमें पूरा एकदम जितना कमाइले हों उतना वहाँ तक ले जाके एकदम अपन बर्बाद करनौले। पहले उनकर नगेसर न
कभी उस लड़की के अर्चना के बाप से नहीं मुलाकात हुआ कि अपनी बिटिया को समझा लो?
गईनी अपने कहानी हम काली अपनी लड़की समझा तो माई धिया लगनी लोग हमारे झोटा उखाड़ के मारे और मरने के बाद बस एक बाद हम थाने पर गई, थाने पर से फिर एक बाद यहाँ हम मतलब कोनो सुनवाई ना भइल, हम तब यहाँ आइली अपने घरे।
अच्छा, ये बताइए कि अगर इन बच्चों की खातिर मान लीजिए समझौता की आप बात बार बार जो कह रही हैं, इन बच्चों के लिए ही तो कह रही हैं, अगर आपका पति वापस आ जाए और तैयार हो जाए कि नहीं मैं आपके साथ ठीक ठाक से रहूँगा, कोई गलती नहीं करूँगा, तो सब भूल जाएंगी, मान जाएंगी?
हाँ, हम अपने बच्चे के लिए। हाँ हाँ, हम सब भूल जाएंगे। हाँ, हमारे पति हमारे यहाँ आ जाएगा, हमारे लड़के
और अगर वो ये कहे कि नहीं मैं अर्चना के साथ ही इसी घर में आऊँगा रहूँगा, तब?
तो हम वो ऐसा नहीं उठा करेंगे ना। हाँ, धमकी, हाँ हाँ, हम नहीं बर्दाश्त करेंगे।
यानी सौतन किसी भी तरह से बर्दाश्त नहीं है।
धमकी हमेशा देते हो कि हम जान मारब, वो कह रही कि हम आई, हम तारे सीना पर चढ़ के राब तो हम आए नहीं, वो धमकी देते वो धमकी, तो हम कैसे हम समझौता करें। हम वो लड़की को हम यहाँ ना रह दें। हाँ, और 3 जगह जमीनियों है, एक मिर्ज़ापुर है और एक निजामाबाद घुरी वाले मोड़े पे है।
देखिए भैया, तो जब आप बता रहे हैं कि पैसा वैसा लेके सब उसको देते रहे हैं, 19 लाख आप बता ही रही हैं, तो कल को ज़मीन जायदाद भी दे देंगे।
हाँ, तो वह तो साहब, वह तो पूरा सब कुछ एकदम सब कुछ ले चुकल है वो।
तो मन में चिंता नहीं होती? अभी तो बच्चियां छोटी हैं, एक 13 साल की है, और 13 साल की बच्ची बहुत जल्दी धीरे धीरे जब बड़ी हो जाएगी तो उसका शादी विवाह कैसे करेंगी?
वह तो वही माले साहब, हम तो वही माले से साहब हम परेशान है ना। वही माले हम सोचे थे कि मतलब हमारे पति हमरे यहाँ आ जा, अपन लड़कन के देखा सुना हमनों को उठा करा। धन गईले धन मिल जाला, इज्जत गईले इज्जत मिले ले, लेकिन वो सोचते ना हम कि हम हमार कौन कितना उठा बाटे। अब बाहर इतना बढ़िया पैसा कमात रहना, हमहू अपने हमहू कौनो समय में हमहू उठवा रहा लोग, लेकिन 2-2 3-3 साल तक वहाँ रह जात रहना, हम ना रह पात रहनी। वो लड़की के चक्कर में पड़ के अपन पूरा ज़िंदगी खराब कर देना, अपन ज़िंदगी खराब करने, हमरे लड़किनों की ज़िंदगी खराब करने।
तो ओमान भी जाना छोड़ दिया।
ना हाँ, ओमान एकदम जाए के एकदम छोड़ दहना एकदम। और जब से कमैने तब।
काम हम क्या करते हैं कुछ पता है?
हाँ, बिल्डिंग के काम करत रहने।
अभी अभी क्या कहीं काम वाम करते होंगे तभी तो जिंदगी चल रही होगी, नहीं कैसे?
नहीं अभी नहीं, अभी पता नहीं, हम नहीं जानते कहाँ का।
अभी नहीं पता है।
अभी हमको नहीं पता कुछ।
देखिए भैया, ये सुनीता है, आजमगढ़ की सुनीता, और इनकी दुख भरी कहानी ये है कि जब शादी हुई 2007 में सुनीता की, इस घर में ब्याह करके आई और तब बड़ा अच्छा माहौल था घर का, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। दो बच्चियां हुई, उसके बाद धीरे धीरे मन पति का उचटने लगा और जो डर मुझे था, जिस बात का मुझे खौफ बार बार मन में आ रहा था, वो यही कि कहीं इस महिला के साथ ज़्यादती तो इसलिए नहीं हो रही है कि 3 बच्चियां होने के बाद शायद ये महिला बच्चे को यानी कि बेटे को जन्म नहीं दे पा रही थी या नहीं बेटा नहीं हुआ इनका, तो इनके पति ने सोचा होगा कि अब शायद मैं इस महिला से बेटा नहीं पैदा कर पाऊंगा या मेरे नसीब में नहीं है, तो वो दूसरी शादी करने के फिराक में पड़ गया, है ना। और इसी ट्रैक्टर से एक जगह दवाई करने गया। दवाई मतलब गेहूं की जब कटाई होती है और जब उसको दाया जाता है खेत में ट्रैक्टर और थ्रेशर लगा करके, तो वो जब वो करने गया वहाँ उसकी मुलाकात उसकी माँ के ननिहाल की एक लड़की से होती है और उसके साथ इश्क हो जाता है। और मौजूदा समय में जब वो व्यक्ति आखिर में ओमान से कमा करके आता है तो अपने इस घर पे नहीं आता, बल्कि उस लड़की के घर पे, दूसरी लड़की के घर पे जाता है जिसके साथ रहने का दावा ये महिला कर रही है अर्चना के साथ, और वहाँ से उसको लेकर के आजमगढ़ के अलग अलग हिस्सों में रह रहा है और अपने इन मासूम बच्चों को छोड़ करके, ज़रा भी उस निर्दयी इंसान को इतनी शर्म नहीं आ रही है कि ऐसे मासूम बच्चों को छोड़ करके ये भी नहीं देखने आता कि वो किस हाल में है। वो अपनी अय्याशी कर रहा है, अपनी ज़रूरतों को पूरा कर रहा है, अपनी पत्नी को छोड़ दिया और अपना घर बार छोड़ करके। और जब आया भी तो ये लोग घर पे नहीं थे और ताला तोड़ करके इनका कहना है कि इनके गहने वगैरह भी उठा ले गया, जो जिस सिलेंडर पे ये खाना बनाते थे बर्तन तक उठा ले गया, ताकि ये लोग इतने प्रताड़ित हो जाएं कि इनको जब कोई रास्ता ना मिले तो ये लोग अपने मायके चले जाएं ना, ये इसी बात के लिए।
हाँ, तो हम साहब मायके
तो आजमगढ़ की सुनीता को न्याय कैसे मिलेगा? आजमगढ़ के अधिकारी अगर ये वीडियो देख रहे हैं, तमाम महिला संगठन है, महिला आयोग है, उसके अध्यक्ष हैं, उपाध्यक्ष हैं, तमाम पदाधिकारी हैं, आखिर उनको सुनीता का दर्द कब दिखाई देगा, सुनीता के साथ कब इंसाफ होगा। और सुनीता जिसकी कोई गलती नहीं थी, उसके भी सपने रहे होंगे 2007 में जब वो ब्याह करके इस घर में आई थी, उसके भी सपने रहे होंगे कि मैं अपने घर जा रही हूँ, अपने ससुराल जा रही हूँ, मेरा वहाँ आशियाना होगा और मैं अपने संसार को खुशियों से भर दूंगी। आज उसकी हकीकत ये है कि ये महिला आज मजबूर है, परेशान है और इसकी सुनवाई हाल फिलहाल कहीं नहीं हो रही है। हालांकि आजमगढ़ के पुलिस कप्तान ने कहा है कि सुनीता घबराओ मत, तुम्हारे साथ न्याय होगा। न्याय कितना होगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन आप लोग आजमगढ़ की सुनीता के लिए इस वीडियो को इतना शेयर करिए ताकि जिम्मेदारों के कानों पे जो जू नहीं रेंग रही है वो जू रेंगे और सुनीता को न्याय दिलाने के लिए, इंसाफ दिलाने के लिए वो कदम उठा सकें और इस महिला को न्याय मिल सके। धन्यवाद।